के वीडियो में हम लोगों ने न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन देखी थी जो सन और बाकी स्टार्स में हो रही है। हमने ये भी देखा था कि भाई Newtonian Physics के मुताबिक ये रिएक्शन बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आज आप देखिए कि भाई क्यों ये रिएक्शन होती है। लास्ट वीडियो की तरह इस वीडियो का भी स्क्रिप्ट जो है वो Byndr प्लेटफॉर्म में होगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा। तो आप में से जिन लोगों ने Byndr पे स्क्रिप्ट देखा था, आप मेरे को प्लीज़ फीडबैक दीजिए कि भाई क्या वो स्क्रिप्ट आपके लिए यूज़फुल था, कैसे उसको इंप्रूव कर सकते हैं। स्क्रिप्ट के अलावा मैंने वहाँ पे एक्टिविटी भी डाली थी, जो मेरे को सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लगा था उस उस वीडियो में, वो मैंने डाला था। I don't know आप में से कितने लोगों ने वो एक्टिविटी सॉल्व करने की कोशिश की होगी। अगेन मेरे को कमेंट में लिख के बताइए कि भाई वो एक्टिविटी इंटरेस्टिंग लगी आपको, नहीं लगी। उसके साथ साथ मैंने एक और वहाँ पे मटेरियल डाला था कि भाई जो इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए, उसके लिए भी कुछ मटेरियल डाला था। तो मैं कुछ कोशिश कर रहा हूँ, एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ ताकि मटेरियल थोड़ा इंगेजिंग बने, आ, आ, आपके लिए यूज़फुल हो। तो आप मेरे को आइडियाज़ दीजिए, फीडबैक दीजिए फर्स्ट ऑफ ऑल कि जो मैं कर रहा हूँ वो आपके लिए यूज़फुल है कि नहीं है, और और आइडियाज़ दीजिए मेरे को किस तरह से हम इसको इम्प्रूव कर सकते हैं, बेटर बना सकते हैं। तो अब ये एग्जाम्पल है न्यूक्लियर फ्यूजन का जो हमने लास्ट वीडियो में देखा था। प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल का पहला स्टेप है जहाँ पे दो हाइड्रोजन पास आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं, कंबाइन हो रहे हैं और आपके पास एक ड्यूटेरियम बना रहे हैं, कुछ सब एटॉमिक पार्टिकल्स बना रहे हैं, साथ में ढेर सारी एनर्जी पैदा हो रही है। सरप्राइजिंग बात इस रिएक्शन की है कि भाई Newtonian Physics के मुताबिक ये रिएक्शन होनी ही नहीं चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए? रिपल्शन के कारण दो प्रोटॉन जिन पे पॉजिटिव चार्ज है, अगर वो पास आने की कोशिश कर रहे हैं, उनमें Coulomb's Coulomb's force of repulsion होगा, तो पास नहीं आ पाएंगे। अगर पास नहीं आ पाएंगे तो जुड़ नहीं पाएंगे, तो रिएक्शन होनी नहीं चाहिए। But may be Coulomb force के होने के बावजूद भी इनको पास लाने का तरीका हो सकता है कि भाई इन दोनों प्रोटॉन्स को मैं बहुत ज़्यादा एनर्जी दे दूँ। जैसे इस बॉल के केस में हमारे पास एक बॉल है, ये चल रहा है किसी ज़मीन पे, आगे थोड़ा सा पहाड़ी है, तो उसको मैंने थोड़ी सी एनर्जी देके इसको ऐसा फेंका होगा तो शायद यहाँ तक पहुँच जाए। इसको और एनर्जी दूँ थोड़ी, शायद यहाँ तक पहुँच जाए, और इसको जोर से फेंकूँ शायद ये ऊपर टॉप पे पहुँच जाए और क्रॉस कर ले। इस तरह से अगर हम प्रोटॉन्स को काफ़ी एनर्जी दें तो शायद ये जो कूलम फोर्स का जो बैरियर है, जो पहाड़ है कूलम फोर्स का, ये क्रॉस कर जाए और मिल जाए। तो ये ठीक ठाक सी एक रीजनेबल सी अप्रोच लगनी चाहिए, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि भाई बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए रहेगी। और जस्ट आपको आइडिया देने के लिए, प्रोटॉन प्रोटॉन के केस में कूलम फोर्स के कारण ये जो पहाड़ बना हुआ है उसको क्रॉस करने के लिए 400, अराउंड 400 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतनी एनर्जी चाहिए होगी। तभी 400 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितनी एनर्जी होती है? काला अक्सर भैंस बराबर की तरह ही है, <laughs> दिमाग समझ नहीं पाता कि भाई कितनी एनर्जी है ये। तो आपको एक कंपैरिजन देंगे हम। फॉर एग्जांपल रूम टेम्परेचर पे एक प्रोटॉन के पास on an average point zero three kilo electron volt energy होती है। तो आप देख सकते हैं कि भाई कितने गुना <laughs> ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी इसको। और अगर आप सोच रहे हो कि भाई कैसे रूम टेम्परेचर पर हमने एनर्जी पता की, तो वो पता करना आसान है। इलेवंथ में आपने एक इक्वेशन पढ़ी थी जिसको यूज़ करके आप इजीली एनर्जी पता कर सकते हैं। इलेवंथ की Kinetic Theory of gases में आपने इक्वेशन पढ़ी होगी कि भाई एनर्जी मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी के कॉरेस्पॉन्डिंग जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो होता है K Boltzmann constant T temperature in kelvin.
इक्वेशन को यूज़ करो, आप इजीली एनर्जी पता कर सकते हैं। तो होपफुली अभी आपको एटलीस्ट थोड़ी समझ में आ रही होगी कि भाई बहुत ज़्यादा एनर्जी चाहिए रहेगी यहाँ पे। लेकिन सडनली आपको चमक सकता है कि भाई हम तो सन की बात कर रहे हैं, <laughs> सन के कोर में तो भंडार लगा हुआ एनर्जी का, वहाँ तो कोई दिक्कत ही नहीं होनी चाहिए। तभी आपकी जिज्ञासा को शांत करने के लिए हम ये भी देख लेते हैं कि भाई सन के कोर में कितनी एनर्जी होगी। सन के कोर में सिमिलर प्रोटॉन, सिमिलर प्रोटॉन की एनर्जी अराउंड 1.3 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट उतनी होगी। कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली, <laughs> बहुत फर्क है। तो होपफुली इससे आपको थोड़ा आइडिया मिलेगा कि भाई क्यों ये रिएक्शन सरप्राइजिंग है। लेकिन आपने को पता कि भाई रिएक्शन होती है, तो आप देखेंगे कि भाई क्यों ये रिएक्शन होती है। पहला रीज़न ये कि भाई ये जो इक्वेशन हमने यूज़ की थी रूम टेम्परेचर पे एनर्जी निकालने के लिए 0.03 किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये एनर्जी उस पार्टिकल की है जिसकी मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी है। आपने को पता है अगर आपके पास एक सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स हैं तो उसमें सभी पार्टिकल्स की वेलोसिटी सेम नहीं होने वाली है। जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो एक बेल, बेल के, बेल शेप का कर्व होता है, मैक्सवेल डिस्ट्रीब्यूशन। कुछ पार्टिकल्स हैं, बहुत कम पार्टिकल्स की वेलोसिटी बहुत कम है, बहुत कम पार्टिकल की वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है और बहुत ज़्यादा पार्टिकल्स की वेलोसिटी इस रेंज में फॉल करती है। तो यहाँ पे जो एनर्जी निकल रही है वो उस पार्टिकल की है जो जिसकी मोस्ट प्रोबेबल वेलोसिटी है समवेयर here. But इसका मतलब ये नहीं कि भाई सभी पार्टिकल की वेलोसिटी सेम होने वाली है। जैसे हमने बोला कि भाई थोड़े से पार्टिकल्स होंगे यहाँ पे कहीं पे जिनकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होने वाली है, तो इनमें से कुछ पार्टिकल्स की वेलोसिटी इतनी ज़्यादा हो सकती है कि वो कूलम फोर्स का जो पहाड़ है उसको क्रॉस कर सकते हैं और फ्यूजन होती है। अब एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे नोट करने वाली है कि भाई इस रूल को काम करने के लिए जो फ्यूजन मटेरियल है जिसको आप फ्यूज़ करने की कोशिश कर रहे हो वो उस मटेरियल की मात्रा बहुत ज़्यादा होनी चाहिए, यानी आपके पास बल्क मटेरियल होना चाहिए। रीज़न उसका ये है कि भाई अगर आप यहाँ पे देखो बहुत कम पार्टिकल होने वाले हैं जिनकी वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, ज़्यादा होगी जितनी आपको चाहिए फ्यूजन के लिए, और आपको चाहिए यहाँ पे नंबर बहुत ज़्यादा होना चाहिए ताकि आपका फ्यूजन हो। तो उसके लिए आपको चाहिए कि भाई बहुत ज़्यादा मात्रा में बल्क में आपके पास मटेरियल होना चाहिए। ज़्यादा पार्टिकल हैं जैसे शुरू कर रहे हो तो आपके पास ज़्यादा पार्टिकल यहाँ पे होंगे जिनकी वेलोसिटी जितनी आपको चाहिए उससे ज़्यादा है, तो फ्यूजन हो पाएगा। तो बल्क में होना चाहिए मटेरियल आपका। और दूसरा रीज़न फ्यूजन का होने का है एक क्वांटम फिनोमिना, जिसको हम क्वांटम टनलिंग बोलते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग फिनोमिना आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन अगर आप क्यूरियस हो पढ़ सकते हो, अगर आप हायर स्टडीज करोगे तो आप इसके बारे में सुनोगे। मोटे मोटे तौर पर Newtonian Physics बोलती है कि अगर आपके पास एक पार्टिकल है जिसको इतना बड़ा पहाड़ क्रॉस करने का है, तो जितने पहाड़ की हाइट है उतनी एनर्जी चाहिए उसको क्रॉस करने के लिए। टनलिंग बोलता है कि भाई ज़रूरी नहीं है कि इतनी एनर्जी चाहिए, इससे कम एनर्जी में भी काम चल सकता है। इससे कम एनर्जी में भी कभी कभार ये पार्टिकल जो है ये समहाउ किसी तरह से ये पहाड़ क्रॉस कर लेता है। कैसे करता है किसी को पता नहीं है।
पढ़ सकते हैं आप इसके बारे में, राइट? तो ये है दूसरा रीज़न कि भाई क्यों फ्यूजन होती है। तो ये कहानी थी कि भाई न्यूटोनियन मैकेनिक्स के ना कहने के बावजूद भी फ्यूजन सन और बाकी स्टार्स में क्यों होता है। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू सो मच, शुक्रिया।